नमस्कार दोस्तों, Foetron Academy में आपका स्वागत है। मेरा नाम हर्ष है। आज मैं बहुत शानदार फीचर बताने जा रहा हूँ। इस फीचर को यूज़ करके आप अपनी Microsoft Teams की नॉलेज को बहुत बढ़ा पाएंगे। तो आज जिस फीचर के बारे में हम बात कर रहे हैं वो है how to make team in your Microsoft Teams. Ji, Microsoft Teams एक एप्लीकेशन है जिसमें आप खुद की टीम बना सकते हैं। वो कैसे बना सकते हैं इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए Microsoft Teams पर चलते हैं और आपको बताते हैं आप खुद की टीम कैसे बना सकते हैं। तो हम Microsoft Teams पर आ चुके हैं। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि आप खुद की टीम कैसे बनाएंगे। तो खुद की टीम बनाने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पर Teams पर जाइए। यहाँ पे Teams का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नीचे आपके पास ऑप्शन आएगा ज्वाइन और क्रिएट अ टीम। तो जैसे ही ऑप्शन आया इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपके पास एक बॉक्स में आएगा क्रिएट अ टीम, नीचे ब्लू कलर का बॉक्स होगा क्रिएट अ टीम। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको एक टैब खुलेगा क्रिएट योर टीम। तो इसमें आपके पास दो ऑप्शन है, build a team from scratch, यानी आप बिल्कुल स्टार्टिंग से एक नई टीम बनाइए, और create from an existing Office 365 group और टीम, यानी ऑलरेडी आपकी एक टीम है उसी में एक और टीम बनाना चाहते हैं। बट मैं build a team from scratch से बताता हूँ। जैसे ही इस पर आप टिक करेंगे, what kind of team will this be, यानी आप किस तरीके की टीम बनाना चाहते हैं। आप प्राइवेट टीम बनाना चाहते हैं या पब्लिक। प्राइवेट के अंदर क्या होता है कि किसी को भी ऐड करने के लिए परमिशन चाहिए होती है और वो सिर्फ टीम का ऑनर दे सकता है, और पब्लिक में कोई भी ज्वाइन कर सकता है, इसमें कोई परमिशन की ज़रूरत नहीं होती। तो प्राइवेट टीम हम बनाएंगे। प्राइवेट टीम पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपसे ये टीम नेम पूछेगा। मैं एक प्रोजेक्ट का नाम प्रोजेक्ट के नाम से कर देता हूँ, प्रोजेक्ट फाल्कन। अब यहाँ पे मुझे डिस्क्रिप्शन देनी होगी प्रोजेक्ट फाल्कन की, तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, डिस्कस प्रोजेक्ट फाल्कन। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन हो गई। यहाँ पे टीम नेम डालिए आप और यहाँ पे उसके डिस्क्रिप्शन डाल दीजिए कि प्रोजेक्ट नेम, प्रोजेक्ट यानी जो टीम है उसमें हम क्या डिस्कस करेंगे, और आप क्रिएट कर दीजिए। जैसे ही आप क्रिएट पे टिक करेंगे ये पीछे एक टीम बनाएगा आपके लिए। नाइस वर्क, यानी आपकी टीम बन चुकी है। अब आप किसको ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर उनकी आईडी लिख दीजिए। जैसे मैंने सनी शर्मा को ऐड करना है तो मैंने उनको ऐड कर दिया और ऐड कर दीजिए इन्हें यहाँ पे ऐसे, तो ये ऐड हो चुके हैं। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन होता है कि आप इन्हें मेंबर रखेंगे या इन्हें ओनर भी बनाना चाहते हैं। तो अभी मैं मेंबर ही रख रहा हूँ और इसे क्लोज़ कर दीजिए। जैसे ही ये क्लोज़ हो गया, आप देखिए आपकी नई टीम बन गई है। तो देखिए यहाँ पे Harsh has added Sunny Sharma to द टीम. तो ये मैंने सनी शर्मा को टीम में ऐड कर दिया है। आप चाहते हैं आप यहाँ पर एक दो चैनल और बनाना चाहते हैं अपने प्रोजेक्ट फैल्कन में। जनरल जो टैब होता है इसमें आप सारी जो भी इंफॉर्मेशन है अपनी टीम के साथ शेयर कर सकते हैं। बट मैं पर्टिकुलर चैनल और बनाना चाहता हूँ जहाँ पर मैं पर्टिकुलर चीज़ें डिस्कस करूँगा। तो वो कैसे करूँगा, मैं यहाँ पर ऑप्शन पे जाता हूँ। यहाँ पर प्रोजेक्ट फैल्कन के सामने तीन डॉट होंगे, इन पे क्लिक कीजिए। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड चैनल। तो ऐड चैनल पे जाइए। तो चैनल का नाम लिख देता हूँ स्पेसिफिकेशन। तो यहाँ पे हम स्पेसिफिकेशन डालेंगे प्रोजेक्ट की। In this we will discuss about specification. और उसके बाद आपके पास ऑप्शन आएगा नीचे automatically show this channel in everyone channel list. तो जैसे ही आप बाकियों के भी चैनल लिस्ट में से दिखाना चाहेंगे तो इसे ओके कर दीजिए और ऐड कर दीजिए। जैसे ही मैं इसे ओके कर दूंगा तो देखिए यहाँ पे एक चैनल ऐड हो गया है। यही फ़ायदा है माइक्रोसॉफ्ट टीम के टीम बनाने का। आप कितने भी चैनल ऐसे करके बना सकते हैं यहाँ पर और अपनी टीम को उसमें जोड़ सकते हैं। आप अगर ओनर है तो आपके पास और भी ऑप्शन होते हैं मैनेज टीम करने के। यहाँ पर आप जाएंगे, थ्री क्लिक पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे मैनेज टीम पर जा सकते हैं। आप देखेंगे कि आप ओनर हैं और एक मेंबर हैं, इस पर क्लिक कीजिए तो आपको मेंबर भी दिख जाएगा। तो जैसे सनी शर्मा हमारे मेंबर हैं। अगर आप चैनल के आगे सेटिंग्स पर जाएंगे तो आप सेटिंग्स भी चेंज कर सकते हैं कि अगर यहाँ से आप कोई टीम पिक्चर लगा तो यहाँ से अपने टीम पिक्चर ऐड कर सकते हैं और मेंबर की परमिशंस वगैरह यहाँ से देख सकते हैं। तो देखिए ये तो आपने माइक्रोसॉफ्ट टीम में अपनी टीम खुद की बना ली है। आप जितने भी लोग यहाँ से ऐड करना चाहते हैं, अगर जैसे अभी तो मैंने सिर्फ सनी शर्मा को ऐड किया है, और भी अगर करना चाहते हैं तो ऐड मोर पीपल करके यहाँ पे उनके आईडी डाल सकते हैं और वो ऐड होते जाएंगे। अगर आप गेस्ट भी ऐड करना चाहते हैं तो उनकी ईमेल आईडी पर्टिकुलर डाल दीजिए, वो गेस्ट भी ऐड हो जाएंगे। और इसे यहाँ पर ऐड पे क्लिक करके ऐड कर दीजिए, वो सारे लोग ऐड हो जाएंगे आपके माइक्रोसॉफ्ट टीम के टीम में। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको यह समझ आ रहा होगा और आप अपनी खुद की टीम बनाएंगे माइक्रोसॉफ्ट टीम पर और उसका भरपूर इस्तेमाल करेंगे। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप क्या-क्या नए माइक्रोसॉफ्ट टीम के फीचर जानना चाहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहें। मैं जल्द ही नए फीचर लेकर आपके बीच आता हूं। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। नमस्कार दोस्तों।